Hello students, good morning. स्वागत है आपका एक बार फिर से आदर्श सीनियर सेकेंडरी स्कूल की ऑनलाइन क्लासेज में। तो आज हम पढ़ेंगे kinds of cloth we wear in summer and winter, कि हम सर्दियों में और गर्मियों में किस प्रकार के कपड़े पहनते हैं। We wear white और light coloured cloth during summer but dark colour during winter. हम हल्के हल्के और सफ़ेद कलर के जो कपड़े हैं वो कहाँ का कब पहनते हैं? गर्मियों में पहनते हैं। लेकिन गहरे गहरे रंग के कपड़े पहनते हैं हम ड्यूरिंग विंटर, यानी सर्दियों के दौरान। This is because white और light coloured cloth absorb lesser heat and keep us cool during summer, क्योंकि सफ़ेद और हल्के रंग के कपड़े हमें गर्मियों में ठंडे रखते हैं, क्योंकि जो ये अपने अंदर हीट को कम ऑब्जॉर्ब करते हैं। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ बात करें तो ब्लैक और dark coloured cloth absorb more heat and keep us warm during winter. तो जो गह-, काले और गहरे रंग के कपड़े हैं वो हमें गर्म रखते हैं, इसलिए हम उनको पहनते हैं सर्दियों में, क्योंकि वो अपने अंदर ज़्यादा हीट को अवशोषित कर लेते हैं। जो भी गर्मी आती है अपने अंदर अवशोषण कर लेते हैं, सोख लेते हैं, इसके कारण वो गर्म कर देते हैं हमें। We also use woollen cloth during winter. हम ऊनी, ऊनी वस्त्र भी पहनते हैं सर्दियों के दौरान। Woollen cloth keep us warm. ऊन हमें, ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं। Wool is a poor conductor of heat and it has air trap between the fibre. जो ऊन है वो क्या है, एक पुअर कंडक्टर है, यानी इंसुलेटर है, कुचालक है किसका, उष्मा का। And it is air trapped the fibre. और इसके वजह से उसमें क्या होता है, एक कारण और होता है कि वो अपने अंदर हवा, जो ऊन होती है अपने अंदर वो हवा को भर लेती है, उसके अंदर हवा रह जाती है। This air prevent the heat of our body flow outside. तो इसलिए वो हमारे शरीर की जो गर्मी है उसको बाहर में नहीं जाने देती ठंड में। दिस वी फील वार्म, इसलिए हमें गर्म महसूस होता है, क्योंकि हमारे शरीर की गर्मी को बाहर नहीं जाने देती, तो इसलिए हमें गर्म महसूस होता है सर्दियों में ऊनी कपड़ों में। This is also reason that two thin woollen blanket provide more warmth than a one thick blanket. ये कारण है कि दो पतले कंबल ज़्यादा हमें उष्मा प्रदान करते हैं एक मोटे कंबल से, यानी अगर दो पतले कंबल ओढ़ें तो हम ज़्यादा गर्म रहेंगे इसके बजाय कि एक मोटा कंबल हो।
It is because two blanket have layer of air between them क्योंकि जब दो कंबल ओढ़ते हैं तो उनके दोनों के बीच में एक परत बन जाती है। किसकी? हवा की। हवा की एक परत बन जाती है। Since air is an insulator और एयर क्या है? कुचालक है। कुचालक का मतलब कि वो अपने में से हीट को आसपास आर पार नहीं होने देगी। तो it layer prevent the heat to flow तो इसलिए वो हमें गर्म रखेगा, ज़्यादा गर्म रखेगा, क्योंकि हीट है उसके आर पार नहीं होगी। ठीक है? तो कहने का मतलब ये है कि हम सर्दियों में तो गहरे रंग के और काले कपड़े पहनते हैं और सर्दियों, गर्मियों में पहनते हैं हम वाइट और हल्के रंग के वस्त्र, क्योंकि वो ठंडे रखते हैं और वो गर्म रखते हैं।